मौइखका वेलकम बैक तो माय यूट्टूब चैनल तो आप सब कैसे हैं उमीद करते हूँ आप सब अच्छे होंगे तो मैं हो गई हूँ रेडी क्योंकि मैं आज जा रही हूँ मार्किट और मार्किट मैं कहा जा रही हूँ दिली की जो सदर मार्किट है और चाननी चोक हैं जा रहे हैं मैं और दीदी और आपको पता ही है फेस्टिबल स्टार्ट होई गया है तो भई रक्षा बंदन मी आ रहा है तीज भी आ रही है तो भई उसकी तैयारी के लिए अब शोपिंग तो करनी पड़ेगी न तो आज मार्केट जाने है तो बहां जाके आपको दिखाएं क्योंक दीदी ने कहा था कि मैं तिरको भई पर ही मिलूंगी तो भई चलके देखती हूँ शायद उपर होंगी दीदी तो उपर जाके ही देख रही हूँ मैं दीदी को तो दीदी अब यहाँ पर मिल गई है मुझे आगे तो सामने ही खड़ी थी दीदी और कह रही थी कपस तो पर मैट्रो भी आ गई है और फिर मैट्रो में हम बैठ गए तो मैट्रो में अभी तो इतनी भीड नहीं थी क्योंकि हम थोड़ा लेट निकले थे ओफिस टेम से और तीदी और मैं आमने सामने ही हमें सीट मिली और बारिश का भी मोसम था हो दिन सुबे भी बहुत तेज बारिश हुई थी और इस टेम तो भी बंद हो चुकी थी बारिश पर भार मोसम अभी थोड़ा ठंडा ही था और मैं यहां सामने बैठी थी दिदी के और दिदी मेरे सामने बैठी थी हमें एक साथ सीट नहीं मिली हम आमने सामने ही बैठे थे और हम कुछ बाते भी नहीं कर हुए थे अपस में मिलके हम की दूर दूर बैठे थे कुछ बात भी नहीं हो पाई और अब हम दोनों बात करते हुए जा रहे हैं और दीदी बोल रही थी कि व्लोग के चकर में अभी फोन मत अपना छिन वाली हो कभी कोई तरह फोन लेके भाग जाए मैंने का ऐसे तो कोई न निकाल लेते पता ही नहीं चलता तो भाई अब हम लेंगे दूसरी मेट्रो चेंज कर रहे हैं तो भी हम पहुंच गए है सदर पचार और यहां पहुंच के हमने लिए मैट्रो स्टेशन से उतरके रिक्षा लिए ए रिक्षा तो मार्केट में ए रिक्षा से ही जाते हैं और हम उतरे थे नहीं दिल्ली मेट्रो स्टेशन और वहां से हमने लिए लिए रिक्षा और भाई बहुत रश रहता हैं वहां पर तो किसी भी टाइम चले जाओ छुटी ओ ना हो तो मतलब किसी भी दिन चले जाओ इतने भीड रहती है बहुत जादा भीड रहती है और देखो कितनी बारिष होई थी तब भी इतनी ज्यादा हुमद्श थी बिल्कुल मौसम में बल्कुल पता नहीं क्या था इतनी बहुत ज्यादा घर मी थी वहां पर मार्कट । जैसे हम מאटो से बाहर निकले ना इत कितनी सारी राकिया हैं यह तो कहरे थे कि बिल्कुल हम दोनि मैं नहीं दे रहे थे और यह दे नहीं ऐसे सुननी संदर राकिया ती सब्क्वारी है। और यहांपे हमें। अच्य रेट में राखिया मिल रही थी। तो भी और बहुत बढ़िया राखिया थी। तो संदर शंदर राखिया थी। हम भी पसंद कर रहे हैं। कंफ्यूस थे कौनसी ले, कौनसी ना ले। क्योंकि वहां तो बहुत सारे डिजाइन थे बहुत सारे ये बच्चों के लिए थी ये देखो लाइट वाली जो आती है ना बच्चों वाली वो राकी थी फिर हमें याँ भी समझ में नहीं आई फिर दीदी निगा चलो आगे देख लेते हैं फिर हम आगे गए देखने तो होई हमने काफी दुकाने देखी और जहां से फिर पसंद आए फिर हमने ले ली थी राग्या तो गाई तो गाइस सदर बजार से शोपिंग करके हमने वहाँ से रिक्षा ली चाननी चोक के लिए और हम चाननी चोक में आ गए थे तो भी हम पहली दुकान में गए थे सूट वगएरा देख रहे थे अभी तो यहां तो हमें कुछ समझ में नहीं आया तो आगे देखा हमने तो भी मार्केट में ज्यादा मैं व्लोग बना नहीं पाई क्योंकि हम लेट भी हो चुके थे और आपको पता है शोपिंग करते करते इतनी व्लोग नहीं बना पाते क्योंकि हाथों में इतने बैग हो गए थे तो फोन बार बार नहीं निकाला जा रहा था और हमारी शॉपिंग हो गई थी चानी चोक से भी ये देखो हमने कितनी सारी शॉपिंग की है तो गाईज हमने बहुत शॉपिंग कर लिए और आज ठक भी गई और सारी चीज हमारी पसंद की मिल गई तो भाई अब चारे हम अपने घर वापी सम्मेट्रों में बैठ गई है और आज का व्लोग इतना ही मिलेंगे आपको नेक्स्ट व्लोग में बाई बाई